नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में प्रखंड कोविड टास्क फोर्स का होगा गठन। झारखंड की हेमंत सरकार गांवों में कोरोना संक्रमण का फैलाव को रोकने के लिए प्रखंड कोविड टास्क फोर्स गठित करने का निर्णय लिया है। बता दें, इस संबंध में स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने राज्य के सभी डीसी को आदेश जारी किया है। यह टास्क फोर्स प्रखंड विकास पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित होगी। पत्र के माध्यम से बताया गया है कि राज्य में कोरोना संक्रमण के मामले में कुछ कमी आई है। इसके बावजूद ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण और कोरोना से संभावित मौत की भी सूचना प्राप्त हो रही है। इस स्थिति पर नियंत्रण के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य व्यवस्था को अपेक्षाकृत मजबूत करने की जरूरत है। झारखंड में चक्रवाती तूफान ताउते का अधिक असर नहीं पड़ेगा। हालांकि इस दौरान 17 मई से 19 मई के बीच दोपहर और शाम में बादल छाए रहेंगे। वहीं कहीं-कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होगी। दूसरी ओर 16 मई के दोपहर के बाद राज्य के कई जिलों में मौसम सुहाना हो गया। इससे लोगों को गर्म से राहत मिली है। बता दें कि म्यांमार द्वारा इस चक्रवाती तूफान का नाम ताउते रखा गया है। इसका अर्थ होता है गर्म जलवायु में पाई जाने वाली घरेलू छिपकली। पाठ्य पुस्तक के आधार पर सोमवार से बच्चों को मिलेगा डिजिटल कंटेंट। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों को सोमवार से पाठ्य पुस्तक के आधार पर डिजिटल कंटेंट मिलना शुरू हो जाएगा। बता दें, झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। सोमवार सुबह नौ बजे तक स्कूलों को कंटेंट उपलब्ध करा दिया जाएगा। उसके बाद शिक्षक क्लास वार तैयार व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से अलग अलग हर क्लास का डिजिटल कंटेंट भेजेंगे। बता दें, बच्चों को सुबह दस बजे से पहले कंटेंट मिलना शुरू हो जाएगा। सीबीएसई दसवीं बोर्ड रिजल्ट 11 जून तक। सीबीएसई के निर्देश के बाद दसवीं रिजल्ट बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, क्योंकि इस साल दसवीं बोर्ड की परीक्षा नहीं होनी है। बता दें, सभी स्कूलों को रिजल्ट तैयार करने का निर्देश दिया गया है। बोर्ड ने स्कूलों को 18 पेज का नोटिफिकेशन भेजा है। बता दें, स्कूलों की ओर से इंटरनल असेसमेंट के तर्ज पर अंक दिए जाएंगे। 100 अंक के पेपर में 20 अंक मूल्यांकन के आधार पर दिया जाएगा। फिलहाल स्कूलों को इसका डेटा 11 जून तक सीबीएसई के वेबसाइट पर अपलोड कर देना है। झारखंड सीएम हेमंत दिव्यांग बच्चों और बुजुर्गों से मिलने चेशायर होम व नंदराज वृद्ध आश्रम पहुंचे। झारखंड के सीएम Hemant soren रविवार को रांची के बरियातू रोड स्थित चेशायर होम और नंदराज वृद्ध आश्रम पहुंचे। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने चेशायर होम में रह रहे दिव्यांग बच्चों एवं बुजुर्गों तथा नंदराज वृद्ध आश्रम में रह रहे वृद्धजनों से मिलकर उनका कुशल क्षेम पूछा तथा उनको मिलने वाली सुविधाओं से अवगत हुए। इस दौरान संस्थानों में रह रहे दिव्यांग बच्चों एवं बुजुर्गों तथा वृद्धजनों से सुख दुख, खान पान, निवास, दिनचर्या के बारे में प्रबंधन के पदाधिकारियों तथा कर्मियों के साथ चर्चा की तथा आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए।
झारखंड में 911 लोग बिना मास्क के पकड़े गए, 844 लोगों ने किया लॉकडाउन का उल्लंघन। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए पुलिस मुख्यालय के आदेश पर पूरे झारखंड में रविवार को विशेष सख्ती के बीच व्यापक चेकिंग अभियान चलाया गया। इस अभियान के दौरान पूरे राज्य में रविवार की सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक कुल 911 लोग बिना मास्क के पकड़े गए। इनमें रांची में सर्वाधिक 320 व देवघर में 233 लोग शामिल हैं। बता दें, जांच के दौरान epass नहीं रखने सहित लॉकडाउन के उल्लंघन के कुल 844 मामले सामने आए हैं। रांची में पुलिस प्रशासन का फ्लैग मार्च। राजधानी रांची में सख्ती के पहले दिन रविवार को सिटी एसपी सौरभ व एसडीएम के नेतृत्व में पुलिस प्रशासन ने फ्लैग मार्च निकाला और लोगों से कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने में कानून का पालन करने की अपील की। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए 16 मई से 27 मई तक सख्ती के साथ स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को बढ़ा दिया गया है। बता दें, प्रशासन ने अपील की कि बिना epass के निजी वाहनों से नहीं निकले, घर पर ही रहे, शारीरिक दूरी का पालन करे, मास्क पहने और सरकार के गाइडलाइन का पालन कराने में प्रशासन की मदद करे। बता दें, फ्लैग मार्च में सिटी एसपी सौरभ व एसडीएम के अलावा सभी डीएसपी, थानेदार व पीसीआर के जवान शामिल थे। पहले दिन ही सुस्त हुआ epass बनवाने का सर्वर। झारखंड में लोगों को epass बनवाने के लिए बना सर्वर आवेदनों का बोझ नहीं उठा पा रहा है। यही कारण है कि कभी घंटों इसकी रफ्तार धीमी रहती है तो कभी घंटों काम ही नहीं करता। सरकार भी अधिकृत तौर पर सर्वर की धीमी रफ्तार को स्वीकार कर रही है, लेकिन सर्वर के क्रैश करने जैसी बातों से इनकार है। कुल मिलाकर सर्वर epass के लिए पहुंचे आवेदनों का बोझ नहीं उठा पाया। इसके बावजूद रविवार शाम तक दो लाख दस हजार पास बन चुके थे। बता दें, एक दिन पहले शनिवार की रात तक यह आंकड़ा एक लाख बीस हजार तक सीमित था। रांची में ब्लैक फंगस से चौथी मौत। झारखंड में भी ब्लैक फंगस पांव पसारने लगा है। बता दें, रविवार को राजधानी रांची के राज अस्पताल में ब्लैक फंगस से मौत हुई है। इसके पूर्व मेडिका अस्पताल में एक मरीज और रिम्स में दो मरीजों की मौत ब्लैक फंगस से हो चुकी है। बता दें, कुल मिलाकर अब तक राज्य में चार लोगों की मौत ब्लैक फंगस से हो चुकी है। झारखंड में तेईस सौ इक्कीस नए केस मिले हैं। झारखंड में अड़तालीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या चौवालीस सौ उनासी है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस हजार पाँच सौ चालीस है। भारत में दो लाख इक्यासी हज़ार छः सौ तिरासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ ग्यारह है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतीस लाख बारह हज़ार छः सौ साठ है। भारत में तीन लाख अठहत्तर हज़ार तीन सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी इकहत्तर सौ उन्नीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में तेईस सौ इक्कीस नए केस मिले हैं, जो रांची से दो सौ पचपन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ आठ, बोकारो दो सौ तैंतीस, हजारीबाग एक सौ चार, धनबाद एक सौ अड़तीस, रामगढ़ छियासी, कोडरमा इक्यासी, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ छियासठ, पलामू एक सौ चौवालीस, देवघर पंचानवे, गुमला चौंसठ, गिरिडीह निन्यानवे, खूंटी बहत्तर, लातेहार एक सौ पाँच, सरायकेला पैंतालीस, गढ़वा इक्यासी, लोहरदगा सैंतीस, सिमडेगा छियासी, गोड्डा पैंतालीस, चतरा अस्सी, जामताड़ा चौवालीस, दुमका अठारह, साहिबगंज चौबीस, पाकुड़ से ग्यारह मरीज मिले हैं।
झारखंड में इकहत्तर सौ उन्नीस मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो रांची से बाईस सौ साठ, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ इक्कीस, बोकारो चार सौ उनतीस, हजारीबाग चार सौ छियालीस, धनबाद बानवे, रामगढ़ दो सौ उनचालीस, कोडरमा तीन सौ बारह, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ उनतीस, पलामू दो सौ बीस, देवघर एक सौ छः, गुमला तीन सौ इकतालीस, गिरिडीह दो सौ छत्तीस, खूंटी एक सौ नब्बे, लातेहार चार सौ छिहत्तर, सरायकेला संतानवे, गढ़वा छब्बीस, लोहरदगा तीन सौ छब्बीस, सिमडेगा चौहत्तर, गोड्डा छियासठ, चतरा एक सौ तैंतीस, जामताड़ा एक सौ छः, दुमका अड़तालीस, साहिबगंज तैंतालीस, पाकुड़ से एक सौ तीन मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड डीजीपी ने मिनी लॉकडाउन के दौरान लॉ एंड ऑर्डर चुस्त दुरुस्त रखने का दिया निर्देश। कोरोना वायरस संक्रमण की चेन को तोड़ने के उद्देश्य से 16 मई से मिनी लॉकडाउन को सख्ती से पालन करने को लेकर झारखंड डीजीपी नीरज सिन्हा ने राज्य के पुलिस अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए। शनिवार को पुलिस मुख्यालय स्थित सभागार में जिलों के एसएसपी, एसपी, रेंज डीआईजी और रीजनल आईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक की। पुलिस मुख्यालय में आयोजित बैठक में डीजीपी नीरज सिन्हा ने पुलिस अधिकारियों को स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान राज्य के मुख्य सचिव द्वारा निर्गत आदेशों का कड़ाई से अनुपालन कराने का पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिए। साथ ही लॉ एंड ऑर्डर भी चुस्त दुरुस्त रखने को कहा। रामगढ़ में पाँच दुकानें सील। पतरातू सीओ शिवशंकर पांडे के नेतृत्व में रविवार को सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन को लेकर पतरातू क्षेत्र के बाजार में अभियान चलाया गया। इस दौरान कोविड नियमों का उल्लंघन कर दुकान खोलने को लेकर पतरातू बाजार स्थित पाँच दुकानों को सील कर दिया गया है। होम आइसोलेशन के दौरान स्वास्थ्य समस्या हो तो करे फोन। कोरोना वायरस के बीच मरीजों को बेहतर चिकित्सकीय परामर्श को लेकर टीम प्रन्यास द्वारा हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। इसमें प्रदेश के ही नहीं बल्कि दूसरे राज्यों के भी मरीज स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को लेकर चिकित्सकीय परामर्श ले रहे हैं। बता दें, रोजाना 500 से अधिक लोगों को फोन के माध्यम से इलाज संबंधी सलाह चिकित्सकों द्वारा दिया जा रहा है। हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से किसी भी रोग विशेषज्ञ से निर्धारित समय के दौरान रोग संबंधित मशवरा लिया जा सकता है। बता दें, दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आशीष भगत सात सौ चालीस उनासी नौ सौ सड़सठ, डॉक्टर ईशानी सिंह बयासी दस उनचालीस बासठ सत्रह, क्रिटिकल केयर विशेषज्ञ डॉक्टर जयदीप कुमार चौधरी निन्यानवे चौंतीस तिरानवे चौदह तीस पर संपर्क कर सकते हैं। ब्लैक फंगस की दवा बाजार से गायब। गंभीर रूप से कोरोना से पीड़ित मरीजों के इलाज में इस्तेमाल किए जाने वाले रेमडेसिविर, टोसिलीजुमाब आदि दवाओं के बाद अब ब्लैक फंगस की दवा बाजार से गायब है। बता दें, ब्लैक फंगस के रोगियों के इलाज में सबसे अधिक कारगर दवा एम्फोटेरेसिन बी इंजेक्शन मानी जाती है। ऑनलाइन क्लास में बच्चे कर रहे शरारत। कोरोना काल में शुरू हुए ऑनलाइन क्लास को बच्चों ने मजाक बना कर रख दिया है। बता दें, बच्चे ऑनलाइन क्लास में खूब शैतानी कर रहे हैं। इनकी शैतानी से शिक्षक से लेकर छात्राएं तक सभी परेशान हैं। ऐसे बच्चे क्लास के बीच में ऐसे ऐसे कमेंट कर देते हैं कि अन्य छात्र छात्राओं और शिक्षकों को काफ़ी शर्मिंदगी महसूस करनी पड़ रही है।
गुमला में आठ चेक पोस्ट। बाहरी राज्यों से गुमला जिला आने तथा गुमला जिला से बाहरी राज्यों व जिलों में जाने वाले लोगों पर सतत निगरानी रखने के उद्देश्य से जिले में आठ चेक पोस्ट बनाए गए हैं। इसे चिन्हित करते हुए उक्त चेक पोस्ट पर दंडाधिकारियों को प्रतिनियुक्त करने का निर्देश उपायुक्त ने दिया है। साथ ही उन्होंने प्रतिनियुक्त किए जाने वाले दंडाधिकारियों द्वारा आने जाने वाले लोगों पर सतत निगरानी रखते हुए उनका संपूर्ण विवरण पंजी में संधारित करने का भी निर्देश दिया है। मेयर आशा लकड़ा ने सब्जी दूध लेने के लिए epass को बताया मजाक। संपूर्ण लॉकडाउन के पहले दिन epass को लेकर आम लोगों को हो रही दिक्कत का जायजा लेने मेयर आशा लकड़ा रविवार को सड़क पर उतरी। इस दौरान मेयर ने फिरायालाल से लेकर शहर के कई चौक चौराहे पर दौरा किया और वहां से गुजरने वाले वाहन मालिकों से बात की। मेयर ने बताया कि पूर्ण लॉकडाउन में epass की अनिवार्यता ने राज्य सरकार का मजाक बना दिया है। epass की अनिवार्यता अति आवश्यक कार्यों के लिए महत्वपूर्ण होनी चाहिए, न कि सब्जी, फल, राशन व दवा की खरीदारी के लिए। किसानों की बकाया धनराशि को लेकर हेमंत पर निशाना दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में रविवार को वर्चुअल बैठक संपन्न हुई। दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार पर कड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार ने किसानों की कमर तोड़ दी है। सत्ता में आते ही पहले तो किसानों की कल्याणकारी योजनाएं बंद की, फिर ऋण माफी के नाम पर धोखा दिया और अब किसान अपने खून पसीने के उपजाए धान के मूल्य भुगतान के लिए तरस रहे हैं। झारखंड सरकार पत्रकारों को फ्रंटलाइन वॉरियर्स का दर्जा दे, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने रविवार को राज्य के मुख्यमंत्री Hemant soren से अनुरोध किया है कि झारखंड के पत्रकारों को भी अन्य राज्यों की तरह फ्रंटलाइन वॉरियर्स का दर्जा दिया जाए। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, राजस्थान, तेलंगाना सहित कई राज्यों ने पत्रकारों को फ्रंटलाइन वॉरियर्स का दर्जा दिया है। संक्रमण रोकथाम के कार्यों की स्वास्थ्य मंत्री ने की समीक्षा। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जूम ऐप के माध्यम से रविवार को सरायकेला खरसावां जिले में कोरोना संक्रमण के रोकथाम एवं संक्रमित मरीजों के बेहतर इलाज के लिए किए जा रहे कार्यों का समीक्षा की। इस दौरान जिले के उपायुक्त अरवा राजकमल, पुलिस अधीक्षक एमआरसी आदि उपस्थित रहे। उपायुक्त ने जिले में संक्रमित मरीजों के बेहतर इलाज के लिए बनाए गए oxygen supported bed, ICU bed, ventilator, टीकाकरण एवं सैंपल टेस्टिंग अभियान तथा मास्क चेकिंग अभियान की जानकारी दी। टीकाकरण में धनबाद पूरे राज्य में तीसरे स्थान पर। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण सह आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री बन्ना गुप्ता ने रविवार को धनबाद में कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति की ऑनलाइन समीक्षा की। मौके पर उन्होंने उपायुक्त सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमाशंकर सिंह के नेतृत्व में कोविड संक्रमण को रोकने के लिए की गई व्यवस्था और स्थिति में हो रहे सुधार के लिए शुभकामनाएं दी। मंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस की पहली और दूसरी लहर के बाद अब हमें तीसरी लहर के लिए भी अभी से तैयारी करनी है। अधिक से अधिक लोगों की टेस्टिंग कर लक्षण के अनुसार उनका उपचार करना है। तीसरी लहर में बच्चों पर प्रभाव पड़ने की आशंका है।
धनबाद जिला कांग्रेस ने शुरू की एंबुलेंस सेवा। धनबाद जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से रविवार को पहली बार धनबाद में एंबुलेंस सेवा की शुरुआत की गई। इसका उद्घाटन धनबाद परिसदन में सूबे के ग्रामीण विकास सह संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने किया एवं झंडा दिखाकर एंबुलेंस को रवाना किया। निःशुल्क एंबुलेंस सेवा उद्घाटन के अवसर पर मंत्री आलमगीर आलम ने कांग्रेस नेता सह समाज सेवी अशोक कुमार सिंह के योगदान की जमकर तारीफ की और कहा कि कोरोना काल में मरीजों को मदद पहुंचाने के लिए एंबुलेंस सेवा की शुरुआत मील का पत्थर साबित होगा। किसानों को उचित समय पर धान बीज उपलब्ध कराएगी सरकार, मंत्री। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि कोरोना काल में तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद सरकार ने सभी किसानों को उचित समय पर धान बीज उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। इसके लिए पहले चरण में चौवालीस हजार क्विंटल धान बीज की खरीदारी का ऑर्डर दिया जा चुका है। कई जिलों में धान बीज पहुंच भी गया है और अब इसके वितरण का काम शुरू हो चुका है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.